अंधियारा कितना हो घना विजयी सदा प्रकाश है कैंसर को भगाना है संकल्प और जागरुकता हतियार है अंधियारा कितना हो घना विजयी सदा प्रकाश है कैंसर को भगाना है संकल्प और जागरुकता हतियार है स्वास्त की प्रती सचेत्र हो जागों खुद भी सब को जगा कैंसर भगाओ कैंसर भगाओ कैंसर भगाओ एक जागरुकता अभियान है और इस जागरुकता अभियान में आप सभी दर्शकों का स्वागत हैं हमेशा की तरह हमाय साथ है वर्ल्ट फेमस ओंको सर्जन डॉक्टर माजित एहमद तालिकोटी डॉक्टर साव आपका हमाय शो में हार्दिक स्वागत है मैं आपसी जाना चाहूंगी कि आजकर जो दिल्ले में इस्पेशली पॉल्यूशन को लेके जो मुद्दा बना हुआ है तो आपके विचार से आपको क्या लगता है कि पॉल्यूशन भी एक कारण हो सकता है कैंसर का जिससे कैंसर होता है हाँ पॉल्यूशन हमेशा से एक मुद्दा रहा है कैंसर का और ये कॉंट्रिब्यूट करता है चार परसंट यानि सो परसंट कैंसर अगर के कारण है जिसे कोई भी अधर कारण जिसे शराब हो तंबाख हो हो खान पान हो तो पॉल्यूशन का जो कॉंट्रिब्यूशन है वो फोर परसंट है और दिल्ली में ये एक बहुत ही महत्व कारण है क्यूंकि आप देखिए जो वर्ल्ड में जो सबसे कॉमन कैंसर है वो है लंक कैंसर और दिल्ली में हम देखते हैं कि महिलाएं भी आ रही है पुरुश भी आ रही है और सबको खासी है और जब इवैलुएट होता है तो पता चलता है कि इनको कैंसर है और अप हैरत परेशानी की बात ही होती कि ना में ना इसने तंभाखू लिया है ना बी-डीपी है ना कोई एक फैक्टORY में काम कर रहे हैं पर फिर भी लंग कैंसर हो रहा है या ओर्र की cancer, nasopharyngeal cancer हो रहा है या larynx, voice box का cancer हो रहा है क्योंकि उसका कारण क्या है? उसका कारण है pollution. Pollution कई तरह के हो सकते हैं. एक pollution हो सकता है जो के बाहर हो, घर के बाहर हो और एक pollution होता है जो घर के अंदर होता है. इसको हम थोड़ा detail में इसलिए deal करेंगे, क्योंकि आज की date में ये बहुत बड़ा मुद्दा बना है, ये मुद्दा था चाइना का एक जमाने में, ये मुद्दा था लंडन का, अब हम भारत का एक बहुत बड़ा मुद्दा इसलिए बना है कि आज हम most polluted city in the world, जबके जो capital है इंडिया का, देली ये बन गया है, हर साल हम दिवाली मनाते हैं, खुश होते हैं, और सुबा में जब जाकते हैं, हैंग ओवर के बाद, सुबा की news, TV हम चालू करते हैं, तो आता है कि आज दिली का pollution सारे records तोड़ चुका है, हर साल एक नया record बनाते हैं, क्यूं, क्या, ये हम सब जानते हैं, पॉलूशन के contribution में, क्या मैं एक हिस्सेदार हूँ, क्या मैं एक cause हूँ, हम इसको परके, ये ज़रूरी नहीं कि कौन क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, सुसाइटी के लिए, हम से कहां छूट हो रही हैं, हम क्या कर रहे हैं, अगर हम देखें, तो क्या हुआ होगा ऐसे, कि दिल्ली में cancer के मरीज बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, और lung cancer, बहुत common, और पूछने पे पता चलता है, कि आप ना तंबाकू लेते हो, ना कुछ करते हो, ये जो pollution है, ये बहुत मुख्यकारण है, और इसको हम deal कर सकते हैं, अच्छी तरह से deal कर सकते है हम इसको रोक लगा सकते हैं, क्या वज़ा हो सकती है, कि भारत के capital दिल्ली में ये pollution एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है, हम सोचें, अगर देखो festival है, festival मनाना चाहिए, और दिवाली ही एक मुख्यकारण नहीं है, या कोई और इसका जो main कारण अगर हम देखेंगे, तो एक है, कि देली का हम देखेंगे, एक तो एक बहुत ही populated city है, यहां पर बहुत सारे constructions हो रहे हैं, बड़ी से बड़ी building है बन रही है, जहां पर मिटी, इट, cement का चल रहा है, और जब यह constructions होते हैं, तो usually एक law बनावा है, कि जब मान के चलो कि sand लेके गाड़ी जा रही ह तो उसके उपर एक tarpet हो, जो उसके cover करे, और जहां पर जो destination हो पर उसको ले जाए और डाले, लेकिन होता क्या है, ऐसे ही ले जा रहे है, और जो dust है, वो हवा में चल रहा है, चल रहा है, और जिसे बारिश का मौसम खतम हो आए, तो गड़े हर जगा है रोड पे, तो वहां इन रिजन का, यहां का जो transport system है, यह अच्छा है, metro है, सब है, बट दिल्ली की जो धाई करोड की population है, उसके हिसाब से यह उतना ज्यादा नहीं है, जो transportation, अगर हम इसको एना अच्छा करें, public transport better करें, और इसको हम increase करें, तो कुछ हद तक हम population को control करने में कामिया भी पा सकते हैं, और constructions जो हो रहे हैं, बड़े-बड़े buildings, complexes, constructions दिन बर दिन हो रहे हैं, लेकिन जो यहां पे, जो meaty, eat, इसको हम क्या करेंगे, regulate करें, इसको हम क्या करें, कि एक ऐसे तरीके से करें, कि जो यहां का environment हो, polluted ना हो, मतलब sand का, cement का, जो भी चीजें जहां पे हम dump कर रहे ह हैं, उस चीज़ को हम अच्छी तरह से करें, और जो मौसम है, suddenly आपने देखा होगा दिवाली के टाइम पे, गर्मी से हम सर्दी में पहुंच गए, कप-कपी होने लगी है, और जब यह कप-कपी होने लगी है, जो environment में जैसे है ना, तो होता क्या है, जो free flow of wind होती थी, वो जो भी dust है, जो transportation vehicle से आ रही है, या जो construction से आ रही है, जो गड़े हैं, वहां से आ रही है, या जो गाडियों में जो fuel इस्तेमाल हो रहा है, जो pollution हो रहा है, यह सारा क्या हो रहा है, एक smog बन रहा है, और इस टैम पे हमने देखा है, कि फसल जो आ रही थी, जो paddy की फसल है, जो हमारे जो आसपास के states हैं, जो पंजाब है, हरियाना है, उत्तर प्रदेश है, यहां पे फसल आ रहा है, जो फसल की जो कटाई होती है, farmers क्या कर रहे हैं, कटाई के बाद जो waste जो बचा हुआ है, उसको आग लगा दे रहे हैं, और उससे क्या हो रहा है, जो fumes generate हो रहे है और आग पंजाब में हो, या हरियाना में हो, या उत्तर प्रदेश में हो, जो smoke बन रहा है, जो आग लगने से, वो smoke भी कहा जा रहा है, क्योंकि change of climate है, winters आ गये हैं, free wind नहीं है, तो वो सारा जो dust के साथ, transportation के जो chemicals के साथ, और जो गड़े वड़े उसके dust के साथ, construction के dust के स और प्लस ये, जो आग जो लगी है, इसका जो है, ये सब मिलके क्या हो रहा है, एक smoke बन रहा है, और ये वहीं पे एक smoke बन के वो रुख गया है, और ये move नहीं कर रहा है, और जो बूड़े, जो बच्चे, जो यहाँ पे हैं, उनका जो inhale कर रहे हैं, वो जो inhale सारा carcinogenic है, न कि कई problems आ रहे हैं, जो इस pollution से हो रहे हैं, अब, हम कैसे इस problem को, issues को हम deal करें, कैसे, हर साल हम देखते हैं, दिवाली के बाद, एक headlines, और हर साल एक नया record हम तोड रहे हैं, तो हम कैसे किया जाएं, दिवाली मनाएं, लेकिन देखें कि हम इसको कैसे, मेरा contribution क्या रहेगा, इस festival को ठीक होने, अब festival दिवाली के बाद हुआ क्या है, न्यूज में देख रहे हैं, schools बंध है, क्यों बंध है, यह जो है, जहरीली जो हवा है, इसको हम कैसे करें, पता चल रहा है कि फैक्टरीज को रोग लगा दी गए यह पांच दिन के लिए, पता चल रहा है कि इस तरह क आगे, constructions को रोग दिया गया है, यह सारे temporary measures है, क्या भई हम दिल्ली में एक महने के लिए रहने वाले हैं, दो महने के लिए, पांच साल, साल, दो साल, नहीं, पूरे धाई करो लोग दिल्ली में मरते दम तक रहने वाले हैं, और अगर इस तरह का system रहा, pollution को लेके, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि आगे क्या होने वाला है, लोगों की उमर, बच्चे, उनके अंदर कितने problems आएंगे, अस्तमा के, cancer के, इस तरह से, अगर इसको हम control करना होगा, तो हमें एक कुछ long term plan चाहिए होगा, हमने देखा, कि इनके कारण क्या है, pollution के, अब cancer ना हो, यह हमारे जो cancer भगाओ के तरफ से, यह जो innovation है, कि हम कैसे cancer के मुद्दे को देश से निकालें, इस मुद्दे को हम कैसे solve करें, cancer से कैसे बचा जाए, cancer को होने ना दे, अगर हो जाए तो उसको कैसे treat करें, जो एक बहुत बड़ा मुद्दा है, cancer का दिल्ली में, और आने वाले दिनों में बहुत बड़ा challenge होगा, दिल्ली को स्वस्त बनाने के लिए, cancer free बनाने के लिए, हमें कैसे कैसे, चीजे करनी पड़ेंगी, ऐसे, खुद को as an individual, मुझे क्या करना है, as an individual, देखिए, pollution से तो बचना है, मैं mask लगा सकता हूँ, घर को purify कर सकता हूँ, लेकिन इतने करने से तो मेरा purpose तो solve नहीं हुआ है, और यह आप कब तक करोगे, घर के बहार नहीं निकलोगे, बच्चों को walk पे नहीं भीजोगे, आप जाओगे नहीं, बहार अपने काम से घर बैठे काम कब तक कर सकोगे, इस चीज को tackle करने के लिए मुझे क्या करना है, मुझे जो घर का जो कूड़ा है, उसको नहीं जलाना है, अगर मेरी फसल है, तो फसल की कटवाई को जो waste बचा है, उसको नहीं जलाना है, अगर मेरे पास गाडिया है, तो गाड़ी में ऐसा fuel दाले, जो के pollute ना करे हैं, और अगर मेरी कोई transport company है, तो मैं ये देखूं कि कैसे इसका ये कम हो जाए, और एक काम और भी कर सकते हैं, जो डिली गोवर्मेंट ने किया था, कि भई, sharing, अपनी गाड़ी को हम share कर सकते हैं, या public, जैसे कि metro transportation है, public transportation है, उसको हम use करें, हम क्या करें, कि भई, इस transportation को use क करेंगे, तो क्या होगा? जो fumes अगर हम देखेंगे, दिली में कैसे होता है? 30% pollution हो रहा है, कैसे? घाडियों से, construction के work से, इस तरह से हो रहा है, अगर हम क्या करेंगे, ये गाड़ी वाले जो pollution है, इसको अगर कही नगई हम अगर कम कर देंगे, तो होगा. और दूसरा जो pollution ह हो रहा है इंडस्ट्री से हो रहा है जो 40-50 परसंट का जो पलूशन है जो फसल कट रही है और जो जल रही है हाँ बीच में अगर हम जैसे यह क्रैकर्स का होता है तो अचानक जो लेवल चल रहा था अचानक से बढ़ जाता है इस चीज़ को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं दिवा वाली मना नहीं है क्रैकर भी उड़ाने बट एक दायरे में रहे के जिससे के हम त्यवार भी मना पाएं और साथ-साथ हम एक एक अच्छा स्वस्थ एंवायर्मेंट हम बना सकते और एजन इन्विज्व मैं क्या कर सकता हूं मैं यह मेसेज जो आप सुन रहे हैं देख रहे यह आप एक देख रहे हैं लेकिन आप अपनी फैमिली में अपने ऑफिस में अपने एरिया के जो लोग हैं उनको दिखाएं ताके वह समझे बात को कैसे वह कॉंट्रिब्यूट कर सकते हैं पॉलिशन को कैंसर से लंग कैंसर एरवे कैंसर लैरिंग कैंसर जो कैंसर गौवर्मेंट इसमें जो transportation है दिल्ली का उसको improve कर सकती है बेतर कर सकती है number of transportation vehicles जो है गौवर्मेंट को उसको बढ़ा सकती है ताके 100 गाड Dia निकलने के बज़ाए सो लोग उस गाड़ी में जाए एक ही गाड़ी में और वो canbridgeable हो reachable हो approachable हो उस तरह से जैसे मेट्रो का सिस्टम है अपना इस तरह को हम कर सकते हैं दूसरा जो रोड्स जो हमारे बने हैं बारिश के बाद जो रोड्स खराब हो गए हैं जहां पर पानी जमा हो रहा है या जहां पर डस्ट है वो उनको पैच अप करें जल्दी से ठीक करें ताके इससे भी जो पल्यूशन हो रहा है हम उसको बंद करें और जो इंडस्ट्रीज हैं नए इंडस्ट्रीज की जो परमिशन है वो दिल्ली के बाहर दें ताके वो और उन पे उपर on and off चेक करें उनको better measures दें आइडियाज दें के production ज्यादा से ज्यादा हो और pollution कम से कम हो उसमें वो जैसे के बहुत सारे power plants हैं जिसमें diesel का use होता है कई इसमें coal का use होता है जब coal खतम हो जाता है तो diesel पे आ जाते हैं इसका जो pollution होता है और diesel vehicles का use कम से कम हम करें और जो registration है vehicles की उन पर थोड़ा दिहान दे हम देख रहे हैं पिछले एक साल में पांच लाग पचास हजार गाड़ियां दिल्ली में नए आई हैं इसको भी हम कुछ ना कुछ कैसी तरह से हम कर सकते कैसे किस लिए अपने लिए अपने दिल्ली के लिए दिली government को इसमें करना है pollution से कैसे बचना है इसके अलावा जो है जो construction sites है उन पे check हो construction sites की जो permit हो उनको देखा जाए मुंशी पाल्टी को एक major role करना है होता क्या है जो garbage जो निकलता है कच्रा जो निकलता है उसको जला दिया जाता है जैसे मन में और उसको जलाने के लिए जैसे winters में सर्दी है आसानी से जलेगा नहीं तो ज्यादा उसको use किया जाता है fuel को और उससे क्या होता है pollution का level और जाता है उस तक जाए उसको message पहुंचा है कि कैसे alternatives दें इसको कैसे इस चीज को deal किया जाए कैसी जो यह फसल आ रहा है इसको फसल को कटावती दे जो मेरा जो message है cancer भगाओ का जो message है आज का वो यह है कि pollution pollution को हम खुद कर रहे हैं pollution का जो main कारण क्या है अपने हिस्सेदारी को कम करें जैसे घर का जो कोई जलाना हो या कुछ गाड़ियों का इस्तेमाल करना हो कोई आपकी construction हो रही हो या इस तरह के कोई भी आपकी factory है तो उस तरह खुद यह देखें कि हमें यहां रहना है हमारे बच्चों को रहना है दि करना पड़ेगा तो इस तरह से और ही जो message क्या है कि डिल्ली के जो roads हैं उनको develop करना पड़ेगा डिली के जो pollution के causes जो हैं जैसे के जिसमें को हमने discuss किया हुआ है जैसे के गाड़ियों का या factories का या जो garbage का जो burn है या इस तरह के जो crackles का है इस तरह के जो भी चीजे हैं इसक को हम कैसे हम अपने हिस्सेदारी दें और लोगों को बताएं और बचें कैसे के भई हम अभी तो घर के बाहर ना निकले घर में रहें बचों को घर में रखें और देखें कि कहां पे ज्यादा pollution उस areas में ना जाए और इसका permanent हमें solution निकालना है अगर आपके दिमाग में भी क को forward कर सकते हैं और बच्चों को भी बताएं कि कोई चीज है ना जलाना हो या गंदगी कोई कर रहा तो वह भी बच्चे भी बता सकते हैं तो इस तरह से हम सब को मिलके यह जो में कॉस है pollution का और pollution से cancer होने का और स्वस्थ भारत होने का इसको control हमें करना है pollution को कम करना है स्वस्थ भारत करना है cancer को भगाना है डॉक्टर साह, आपने पॉल्यूशन के उपर बहुत अच्छी जानकारी दी, हमाये दर्शक ये भी जानना चाहेंगे, कि पॉल्यूशन के वज़े से किस-किस प्रकार के कैंसर हो सकते हैं? पॉल्यूशन से, जहां तक मैं जानता हूँ, हर कैंसर हो सकता है, अच्छी होता क्या है, जो पॉल्यूशन जो होता है, जैसे कि मान के चलिए आप जो इनहेल कर रहे हो एर, तो वो होगी क्या हो, जो एर होगी, वो नाक से जाएगी, तो नेजल कैंसर हो सकते हैं, मू से जाए है लंग का cancer हो सकता है आपको intestine का cancer हो सकता है जो bladder urinary bladder जहां पे urine store होता है उसका cancer हो सकता है stomach cancer हो सकता है याने breast cancer तक pollution से हो सकता है अगर देखा जाए तो कोई भी cancer pollution सी हो सकता है लेकिन जो अधिकतर जो commonly जो cancer होता है वो होता है लंग का cancer, voice box का cancer, nasal pharyngeal cancer, ये cancer और bladder cancer ये अधिकतर pollution से होता है और अब हम सोचेंगे भई आपके जहन में बात आई होगी कि भई मुझे कैसे पता चले कि कहीं मुझे cancer हुआ तो नहीं, कहीं होने वाला तो नहीं तो simple है आप देखिए कि आपको जैसे कि खासी है, खासी normally allergic हो, dust से हो, एक citrizen आपने लिया, एक हफ़ते में आपको ठीक हो जाना चाहिए अगर एक हफ़ते बाद भी आपको खासी रही, आप खास रहे हैं, बलगम आ रहा है, खून आ रहा है और खासी दवाई लेने के बाद भी, दस दिन के बाद भी अगर ये ठीक नहीं हो रही है तो हो सकता है, लंका कैंसर हो, जैसे मैं बोल रहा हूँ आप से, आवाज मेरी साफ है हो सकता है, अगर आपको वाईस बॉक्स का कैंसर है, जो पलूशन से हो रहा हो तो उसमें हो सकता है कि आपकी आवाज बारिक हो जाए, सांस में दिक्कत आने लगे, खासी होने लगे अगर वाईस चेंज हो जाए, बारिक होते होते है या बिलकुल बंदी हो जाए, या खासी हो, बलगम आ रहा हो तो हो सकता है कि ये भी cancer की sign हो symptom हो अब पता तो चल गया कि भी pollution से ये हो रहा है तो आप कैसे आपको ये पता चलेगा कि भी आप diagnosis कैसे करोगे आपको क्या है आप जिस doctor के पास जा रहे हैं उनको बता दीजी कि 10 दिन 15 दिन होगे मेरी ये खासी ठीक नहीं हो रही है मेरी सांस में दिक्कत बढ़ रही है मेरे नाक से बहरा है मेरे इसमेहना voice जो है वो बिल्कुल बदल नहीं रहा क्या ये हो सकता है तो वो क्या करेंगे वो एक pipe, endoscope या bronchoscope जो होता है वो दाल के वो देखेंगे कि अंदर कोई घावाव तो नहीं है अंदर कोई swelling welling तो नहीं है कहीं कोई ऐसी चीज तो नहीं है जो cancer के जैसे अगर उनको doubt लगा bronchoscopy की उन्होंने या nasopharyngeoscopy की तो वहाँ से वो छोटा सा sample लेंगे या कुछ sputum भेजेंगे जाच के लिए या हो सकता है कि जब वो जाए जाच के लिए और उसमें आए कि भई आपको टीवी है या हो सकता है उसमें आए कि भई आपको cancer है स्कॉमस cancer हो या एडिनो कार्सिनोमा हो आज की date में cancer का सबसे important ये है कि cancer होना कोई घलत बात नहीं है ये किन को होता है? ये इनसानों को होता है जो जिवित है जो living है उनको होता है आदमी बिमार बन रहा है याने वो सेहतमन्द होने की अलामत है इससे पहले वो बिलकुल healthy था तो बिमारी से घबराना नहीं है डरना नहीं है, तो इसका मतलब यह हो गया, यह किसी को भी हो सकता है, आपको हो सकता है, मुझे हो सकता है, किसी को भी हो सकता है, और pollution में हम रह रहे हैं, हमारा यह तो जहिर सी बाद है, भले वो businessman हो, politician हो, doctor हो, engineer हो, या कोई भी बंदा हो, एक आम आदमी को भी यह problem आ सकती है, जो हम जब जाता है, तो क्या करते है, doctors, एक X-ray लेंगे, उसमें doubt आया, तो CT करेंगे, बाइपसी करेंगे, पता चला के नहीं जी, छोटी सी लंग में गांट है, अब यह गांट, cancer है नहीं है, डॉक्टर बोलेगा, मैं ब्रॉंकोस्कोपी करूँगा, बाइपसी लोगा, तो आपको भागना नहीं है, आपको, हाँ, देख लें, क्या पता, आपको cancer ही ना हो, आप डर रहे हो, भाग के, घबरा के, आप दूर भाग रहे हो, फिर जब ब्रॉंकोस्कोपी होगी, जब बाइपसी लेगी, आ जाएगा कि यह ग्रैनलोमा है, allergic granulomatis है, बात हो गई, को बिल्कुल जैसे सब हैं, वैसे आप सेहत्मद हो जाओगे, आपकी जिन्दगी बिल्कुल साउसाल दूसरी की तरह है, मान लिया के cancer आ गया, तो क्या करें हम, घबराएं, डरें, नहीं, cancer भगाओ से हमने हमेशा एक message पास किया है, कि cancer ला इलाज बीमारी नहीं है, cancer का 100% cure है stage 1 में, आपको जब पता चले कि इसमें डॉक्टर के पास जाएं, क्यूंकि उसको पता है कि इसका इलाज कैसे होता है, कैसे आपको बचा दिया, आपको सिर्फ जाना है, अपने आपको उनके हवाले करना है, जो suggestion वो दे, standard suggestion, एक अच्छे डॉक्टर के पास, एक अच्छे hospital में, अच्छी जगा पे, इलाज करवाना है, कई लोग आएंगे, आपको बोलेंगे, कि नहीं, यहाँ जाओ, वहाँ जाओ, इस तरह, जो standard इलाज है, जो world में हो रहा है, वो इलाज आपको करवाना है, फिर क्या होगा, दो सेंटिमेटर से चोटी गांट है, उसको निकाल दिया जाएगा, रिपोर्ट आएगी कि वही, आपकी बीमारी खतम है, आपने माना के डिले कर दिया, दो मेहने, तीन मेहने, तो वह गांट पांस सेंटिमेटर की होगी, उसके नोड्स आ गये, तो आप क्या किया जाएगा, और उसके बाद सिकाई की जाएगी, दवाई की जाएगी, या और लेट पहुँच गया, आप स्टेज थ्री में, बीमारी थोड़ी ज्यादा पहल गई, लंग से जाके, नोड्स पे जाके, और आस पास में पहली वी है, तो इसको पहले कीमो देंगे, थोड़ा छोटा करेंगे, सिकाई दवाई करेंगे, आप ठीक हो और लास स्टेज में पहुंच जाते हो, तो आज की डेट में लास स्टेज में भी जिन्दगी को बढ़ाया जा सकता है, परिशानी को कम किया जा सकता है, तकलीफ को कम किया जा सकता है, याने कहने का मतलब है कि इलाज करवाएं, इलाज से दूर ना भागे, इम्तिहान दे ह हो सकता है आप पास हो जाओ 100% ठीक हो जाओ आपकी लाइफ औरों की तरह बिलकुल ठीक हो जाए तो मेसेज क्लियर है पॉलूशन से बहुत कैंसर होते हैं हमें भी गौवर्मेंट को भी हम सब को मिल को है जो पॉलूशन वाला जो प्रॉब्लम आ रही है इसको हमें डील करना चाहिए और एक स्वस्त भारत की तरफ हम सब को जाना चाहिए डॉक्टर साब आपने हमें इतनी अच्छी जानकाई दी उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद तो यह था हमारा आज का खास कारेकर्म कल सुबह फिर आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्का हमने हमिल तक के लिए यह गु張 यह ऐस judgments लिए विर देन का वारत काल से खावशी की तरफ हम सरेकित Mount